कांडों का त्वरित निष्पादन, कांड काफ़ी संख्या में पेंडिंग है, ताकि लोगों को जल्दी और सुलभ न्याय मिल सके। थाना की जो कार्यशैली है, थाना की वर्किंग है, उसको और कैसे व्यवस्थित और कैसे प्रभावी बनाया जाए, ताकि लोगों को, आम लोग जो थाना पे अप्रोच करते हैं, किसी भी काम से जाते हैं, उनको संतुष्टि हो। टीम पहले से काम कर रही है, सभी जिलों में अच्छा काम हो रहा है, यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा व्यवस्थित तरीके से काम हो रहा है। लेकिन अमूमन जो देखने में आता है, जैसे मर्डर हैं या गैंग वॉर हो जाती है आपस में, तो इसमें जो भू माफिया है उनका रोल कई बार देखने में आता है। तो कम संख्या में नहीं जाए कहीं पर भी, सिचुएशन को पहले असेस कर ले कि कितना बल की ज़रूरत है, उसी तरीके से जाए। और पुलिस के विरुद्ध अगर कोई पुलिस पे हमला करने की कोशिश करता है, सरकारी काम में बाधा डालने की कोशिश करता है, तो ऐसे लोगों से कड़ाई से निपटा जाएगा। और
नमस्कार, आप First Look Bihar देख रहे हैं और मैं हूं अभिषेक रंजन। तिरहुत रेंज के DIG बाबू राम ने आज पदभार उन्होंने ग्रहण कर लिया। ऐसे में देखिए कि पदभार ग्रहण करते हुए उन्होंने अपराधियों को पे नकेल कसने के लिए सख्त निर्देश दिए। उनके साथ साथ भू माफिया और शराब माफिया पर भी नकेल कसा जाएगा। इसको लेकर तिरहुत रेंज के जो एसपी है उनके साथ बैठक की जाएगी और एक साल के अंदर में जो भी घटनाएं हुई है जिस पे अब तक उद्भेदन नहीं हुआ है, उन सभी कांडों पर भी पूरी तरह से जांच करके उस पर कार्रवाई की जाएगी और उस कांड का भी उद्भेदन किया जाएगा। चाहे वो बता दें कि मीडिया के द्वारा ये भी सवाल किया गया था कि मुजफ्फरपुर में इन दिनों एटीएम जो गिरोह है, चोर है, वो लगातार सक्रिय हो रहा है, लगातार जो है एटीएम कार्ड के और चोरी कर रहा है। उन्होंने इसको लेकर साफ तौर पे कहा है कि जो भी कांड है उन सभी कांड का उद्भेदन करने के लिए हम खुद इसको मॉनिटरिंग करेंगे और जांच किया जाएगा। क्या कुछ कह रहे हैं तिरहुत रेंज के DIG बाबू राम, पहले आप वो सुनिए।
कल शाम को मैंने ज्वाइन किया था, आज ऑफिस में पहला दिन है, तो अभी सभी शाखाओं के साथ मीटिंग करके हम लोग समीक्षा कर रहे हैं। बहुत जल्दी ही 2-3 दिन के अंदर अंदर सभी जिला के एसपी के साथ भी समीक्षा बैठक करेंगे। और अभी तक की जो जानकारी मैंने ली है, तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पर क्राइम कंट्रोल, भू माफिया, शराब माफिया के विरुद्ध कार्रवाई और इसके अलावा कांडों का त्वरित निष्पादन, कांड काफ़ी संख्या में पेंडिंग है, ताकि लोगों को जल्दी और सुलभ न्याय मिल सके। थाना की जो कार्यशैली है, थाना की वर्किंग है, उसको और कैसे व्यवस्थित और कैसे प्रभावी बनाया जाए, ताकि लोगों को, आम लोग जो थाना पे अप्रोच करते हैं, किसी भी काम से जाते हैं, उनको संतुष्टि हो। इसके अलावा ट्रैफिक में यथासंभव ट्रैफिक में सुधार, हमारी जो पुलिस टीम के लोग हैं, पुलिसकर्मी हैं, उनका वेलफेयर, ये प्राथमिकताएं रहेंगी।
क्राइम के पैटर्न जो यहाँ पे है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, उसको किस प्रकार से सर डील करेंगे?
टीम पहले से काम कर रही है, सभी जिलों में अच्छा काम हो रहा है, यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा व्यवस्थित तरीके से काम हो रहा है। लेकिन अमूमन जो देखने में आता है, जैसे मर्डर हैं या गैंग वॉर हो जाती है आपस में, तो इसमें जो भू माफिया है उनका रोल कई बार देखने में आता है और कई तरह के अपराध को उनके स्तर से बढ़ावा दिया जाता है। ऐसे ही शराब माफिया है, जो बड़े शराब माफिया हैं वो अपराधियों को शरण देते हैं, अपराधियों को बढ़ावा देते हैं, तो इन पे फोकस रहेगा। इसके अलावा जो तमाम संपत्ति मूलक अपराध हैं, लूट के केस में पहले से, लूट डकैती के केस में जो पहले से संलिप्त रहे हैं, हिस्ट्री शीटर हैं, ऐसे लोगों के विरुद्ध कार्रवाई।
एटीएम को लूटपाट करने वाले गिरोह जो है वो यहाँ पे काफ़ी सक्रिय हुए हैं, उनका उद्भेदन नहीं हो पाया, उसको किस प्रकार से आप देखते हैं?
इनमें एसपी साहब लोगों के साथ मीटिंग करके समीक्षा की जाएगी। जो भी इस तरह के अपराध पिछले 1 साल 6 महीने में हुए हैं, जिनको उद्भेदन नहीं हुआ है और जो बार बार हो रहे हैं, जहाँ पे कोई एक ट्रेंड है, जहाँ कोई प्रोफेशनल गिरोह होने की संभावना है, ऐसे सब मामलों को प्राथमिकता पर रखा जाए।
मुजफ्फरपुर में बराबर देखने को मिल रहा है, बालू माफिया और शराब माफिया पुलिस टीम पर हमला कर रहे हैं, तो उससे पुलिस कैसे?
मुख्यालय की तरफ से भी निर्देश है सभी जिला को और बार बार अधीनस्थों को ये कहा भी जा रहा है, निर्देश भी दिया गया है कि पुलिस कम संख्या में नहीं जाए कहीं पर भी, सिचुएशन को पहले असेस कर ले कि कितना बल की ज़रूरत है, उसी तरीके से जाए। और पुलिस के विरुद्ध अगर कोई पुलिस पे हमला करने की कोशिश करता है, सरकारी काम में बाधा डालने की कोशिश करता है, तो ऐसे लोगों से कड़ाई से निपटा जाएगा और कड़ाई से निपटने के निर्देश पहले से भी हैं।
तो आपने सुना क्या कुछ कह रहे थे तिरहुत रेंज के DIG बाबू राम। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि अपराधियों पर नकेल कसा जाएगा। इसके साथ साथ जो भूमाफिया के चलते लगातार जो इन दोनों अपराध बढ़ता है उन सभी पे नकेल कसा जाएगा। इसके साथ साथ शराब माफियाओं पर भी नकेल कसा जाएगा और जो भी केस का उद्भेदन नहीं हुआ है उन सभी केस की मॉनिटरिंग की जाएगी और उस पर भी आगे कार्रवाई की जाएगी। बने रहिए First Look Bihar के साथ आगे भी खबरों के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।